दादाजी, मैं घर जा रहा हूँ, मुझे बहुत जोरों से टट्टी आई है।
टट्टी आई है? तुम इतनी दूर से आए हो और सिर्फ़ एक टट्टी के लिए वापस जाओगे?
अरे डॉक्टर साहब, आप इसके कहने का मतलब समझे नहीं।
समझा नहीं मतलब? और एक तुम तुम चुप हो जाओ पहले, रोना बंद करो। हाँ तो आप क्या कह रहे थे?
अरे मैं ये कह रहा था कि मेरे पोते को सुबह से लूज मोशन हो रहे हैं, इसीलिए वो बोल रहा है कि उसे पॉटी जाना है।
अच्छा ये बात है, ठीक है, मैं अभी इसको दवाई दे देता हूँ, ये ठीक हो जाएगा।
ठीक है डॉक्टर साहब, जैसा आप चाहें।
दादाजी, मुझे पॉटी आई है, कुछ करिए ना।
बेटा, अब जो भी करूँगा मैं करूँगा। तुम फिर रोने लगे, मना किया था ना कि मत रोना।
डॉक्टर साहब, मैंने सुना था कि डॉक्टर बच्चों को सुई लगाते हैं, आप भी मुझे सुई लगाओगे?
अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा, मैं सिर्फ़ तुम्हें दवाई दूँगा। अगर दवाई देकर भी तुम ठीक नहीं हुए तो तुम्हारे घर आकर मुझे कुछ और दवाइयाँ देनी होगी।
अच्छा फिर ठीक है।
अरे अंकल, आप अपने पोते को बुलाइए, देखना चाहता हूँ वो ठीक है कि नहीं।
हाँ वो ठीक है, मैं अभी बुलाता हूँ। बेटा राहुल, इधर आओ।
अब तुम फिर रोने लग गए, रोना बंद करो।
अंकल, आप फिर मुझे सुई लगाने आ गए।
अरे नहीं नहीं, मैं तो तुम्हें देखने आया हूँ।
अच्छा इसका मतलब मैं ठीक हो गया ना?
हाँ बेटा, तुम ठीक हो गए हो।
ठीक है तो मैं खेलने जा रहा हूँ।
ठीक है बेटा। तो ठीक है दादाजी, मैं भी चलता हूँ, मेरा काम हो गया।
ठीक है बेटा, खुश रहो।